हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, D.J. Sir Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। है। हम बात कर रहे थे भारतीय इतिहास की और भारतीय इतिहास के बारे में हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया था। आज उसी क्रम को आगे बढ़ाते हैं प्यारे दोस्तों। हम बात कर रहे थे बौद्ध धर्म की। बौद्ध धर्म के बारे में काफ़ी कुछ चर्चाएं कर चुके थे। हमने बौद्ध के बारे में सबसे पहले पढ़ा था, उनके जन्म के बारे में किस प्रकार से उनका है। पाँच सौ तिरसठ लुम्बिनी ग्राम में उनका जन्म हो जाता है। उनके पिता शुद्धोदन, माता महामाया और उनकी जो लालन पालन करने वाले उनकी मेन तो उनकी माता का जन्म, माता की मृत्यु कहा जाता है कि जब वो सात दिन के थे तभी की, और माता की मृत्यु हो जाने के पश्चात बुद्ध का या उनका बचपन का नाम क्या था, सिद्धार्थ का जो लालन पालन किया जाता है वो किसके द्वारा किया जाता है? सिद्धार्थ का लालन पालन किया जाता है उनकी प्रजापति गौतमी के द्वारा, जो दूसरी माँ होती है या कह दें उसकी एकदम मौसी थी, ठीक है, इनके द्वारा इनका लालन पालन किया जाता है। लालन पालन करने के पश्चात कहा जाता है गृह त्याग कर देते हैं उनतीस आयु में अपने पुत्र राहुल, और कहा जाता है इनकी सोलह वर्ष की आयु में कहा जाता है यशोधरा के साथ विवाह हो जाता है। विवाह हो जाने के पश्चात कहा जाता है कि उनतीस वर्ष की आयु में ये गृह त्याग करते थे। गृह त्याग करने के पश्चात सर्वप्रथम ये वैशाली जाते हैं। वैशाली में किससे मिलते हैं? आलार कालाम को अपना गुरु गुरु बनाते हैं और सांख्य दर्शन की शिक्षा प्राप्त करते हैं। लेकिन ये पाते हैं उनकी शिक्षा से। उसके पश्चात ये राजगृह में चल जाते हैं। राजगृह में जाने के पश्चात वहाँ पर जो शिक्षा प्राप्त करते हैं ये रुद्रक रामपुत्र से कहा जाता है कि ये शिक्षा ग्रहण करते हैं, उनको पढ़ाते हैं। दूसरा राजगीर में, उसके पश्चात ये यहाँ चले जाते हैं, चले जाते हैं। छः अपने पांच साथियों के साथ मिलकर कहा जाता है कि लगभग छः वर्ष तक ये तपस्या करते हैं। क्या करते हैं भाई? तपस्या करते हैं। और तपस्या करने के पश्चात क्या करते हैं प्यारे दोस्तों, उसके बाद ये करते हैं इसे ही सुजाता नामक एक महिला के द्वारा खीर खाने से का क्या है कि छः वर्ष बाद ये अपनी तपस्या को भंग करते हैं। तपस्या भंग करने के पश्चात ये कहाँ चले जाते हैं? गया चले जाते हैं। गया में पीपल वृक्ष के नीचे पुनपुन या फल्गु नदी के तट पर आठ दिन की समाधि लगाकर बैठ जाते हैं। आठ दिन, आठवें दिन इनको ज्ञान प्राप्त हो जाता है। छः वर्ष की तपस्या के बाद पुनः ये आठ दिन की समाधि लगाते हैं और समाधि लगाने के पश्चात को ज्ञान प्राप्त होता है प्यारे दोस्तों, पुनपुन फल्गु या कौन सी नदी, रंजना नदी के तट पर, ठीक है, ज्ञान प्राप्त हो जाता है। ज्ञान प्राप्त हो जाने के पश्चात ये स्थान बोध गया कहलाया और ये वृक्ष वृक्ष जो पीपल वृक्ष था वो बोधि वृक्ष कहलाया। क्या कहलाया आपका? बोधि वृक्ष कहलाया। और बोधि वृक्ष कहलाने के साथ साथ प्यारे दोस्तों अब यहाँ से कौन कौन सिद्धार्थ बुद्ध कहलाए। क्या कहलाए? यहाँ से बुद्ध कहलाए। और कहा जाता है कि इसके पश्चात इन्होंने उपदेश देना प्रारंभ किया। सर्वप्रथम ये कहाँ पहुंचे? सारनाथ पहुंचे। सारनाथ पहुंचने पर इन्होंने उपदेश दिए। उपदेश देने के पश्चात सर्वसे पहला उपदेश इन्होंने पांच साथी वो थे जो ब्राह्मण थे, वो जो पहले इनके साथ तपस्या की थी उनको दिए। और उनको देने के साथ साथ ही इन्होंने किसके साथ, इनके साथ एक व्यापारी या श्रेष्ठी को भी दिए, इसका नाम यश मिलता है प्यारे दोस्त।
उनको उपदेश देने के पश्चात इनका जो प्रथम उपदेश था वो महा क्या कहलाता है, धर्म चक्र परिवर्तन कहलाता है। क्या कहलाता है? धर्म चक्र परिवर्तन कहलाता है। और धर्म चक्र परिवर्तन कहलाने के पश्चात इनको ज्ञान प्राप्त है, संबोधि कहलाता है। ज्ञान प्राप्त होना क्या कहलाता है? संबोधि कहलाता है। अब बात करते हैं, कहा जाता है कि ये ज्ञान के सर्वाधिक इन्होंने जो उपदेश दिए श्रावस्ती में दिए। कहाँ दिए भाई? सर्वाधिक इनके शिष्य बने वो कौशल के बने। कहाँ के बने? सर्वाधिक शिष्य कौशल के बने। सर्वाधिक ज्ञान कहाँ, सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए इन्होंने? वहां पर कहाँ? श्रावस्ती में, श्रावस्ती में दिए। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों इनके बारे में, अब ये इधर उधर ज्ञान पहला जो कहा जाता है इन्होंने पहला बरसात काल, अर्थात जो आपके बौद्ध धर्म के जो भी सन्यासी होते हैं वो बरसात काल में उपदेश नहीं देते, इधर उधर से नहीं भटकते, अर्थात ये स्थान पर रहकर जीवन यापन करते। वर्षा वर्षा में पहला वर्षा काल इन्होंने कहाँ बीता भाई? पहला वर्षा काल सारनाथ में बीतता है। सारनाथ में उपदेश देने के पश्चात कहा जाता है फिर तो ये अलग अलग स्थानों पर भटके और कहा वहाँ पर इनको कई सारे <clears throat> इनके शिष्य वैशाली में ये उपदेश देने के लिए जाते हैं और वैशाली में इनके शिष्य आनंद और उपाली, आनंद के कहने पर ये महिलाओं को प्रवेश देते हैं। क्या? इनके शिष्य आनंद के कहने पर ये महिलाओं को प्रवेश देते थे। बौद्ध संघ की स्थापना कहाँ पर करते हैं? ये वैशाली में बौद्ध संघ की स्थापना करते हैं। बौद्ध संघ की स्थापना करने के पश्चात सारनाथ में बौद्ध संघ की स्थापना करते हैं और बौद्ध संघ की स्थापना करने के पश्चात बौद्ध संघ के लिए कुछ शर्तें होती है उसमें प्रवेश लेने के लिए, अर्थात जो भी बालक पंद्रह वर्ष का हो चुका सभी धर्म को लोगों को इसमें प्रवेश का अधिकार था। लेकिन एक तो राजा का भक्त नहीं होना चाहिए, राजा का सेवक नहीं होना चाहिए, राजा का किसी प्रकार से उसको प्रलोभन या लाभ नहीं मिलना। उसके बाद दूसरी बात करें, कम से कम पंद्रह वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, महिला ने को बौद्ध धर्म संघ में शामिल होने का अधिकार नहीं था। उसके बाद पियक्कड़ यानी कि मदिरा पान करने वाला नहीं हो, चोर नहीं हो, चोर नहीं हो, ऋणी नहीं हो, इनको इस अधिकार नहीं था, इनमें बौद्ध संघ का अधिकार नहीं हुआ करता। पश्चात हमने बात की प्यारे दोस्तों, यहाँ पर बौद्ध संघ में दो प्रकार के व्यक्ति भाग ले सकते, एक तो भिक्षुक कहलाते थे, एक तो भिक्षुक या भिक्षुणी कहलाते थे, एक कहलाते उपासक और उपासिका। ठीक है, भिक्षुक वो कहलाते थे जो इनके दस शील गुणों का पालन किया करते थे, वो भिक्षुक कहलाते थे, और उपासक या उपासिका वो कहलाते थे प्यारे दोस्तों जो इनके द्वारा दिए गए अर्थात गृहस्थ जीवन के साथ ही बौद्ध धर्म का पालन करने वाले ये क्या कहलाते थे, उपासक या उपासिका कहलाते थे। समझ में आ गया? इसके पश्चात हमने चर्चाएं की थी कि इन्होंने अष्टांगिक मार्ग दिए, तीन कहा जाता है त्रिरत्न दिए इनके द्वारा, बुद्ध धर्म संघ ये तीन रत्नों की बात की, अष्टांगिक मार्ग दिया इन्होंने। और अष्टांगिक मार्ग कौन कौन से थे प्यारे दोस्त? सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाणी, सम्यक आजीव, सम्यक सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, ठीक है, सम्यक स्मृति और सम्यक समाधि। ये लगभग आठ इनके द्वारा क्या दिए गए थे प्यारे दोस्तों, आठ प्रकार के अष्टांगिक मार्ग का इनके द्वारा दिया गया था। और इन आठ मार्गों पर चलकर कहा जाता है कि बौद्ध धर्म में मोक्ष प्राप्त की जा सकती है। ऐसे मान्यता कौन कहता है हमें? बुद्ध के द्वारा दी जाती है। इनमें कहा जाता है इनका जन्म का प्रतीक चिन्ह है वो क्या माना जाता है भाई? जन्म का प्रतीक चिन्ह गर्भाधान का तो हाथी माना जाता है, जन्म का या प्रतीक कमल या सांड माना जाता है। इनके ज्ञान प्राप्ति का प्रतीक माना जाता है चक्र प्रतीक, ज्ञान प्राप्ति का तो पीपल वृक्ष माना जाता है। और उसके बाद तो मृत्यु का प्रतीक माना जाता है, स्तूप को माना जाता है। मृत्यु का प्रतीक किसको माना जाता है? स्तूप को माना जाता है, समाधि का प्रतीक, ठीक है। इनको ज्ञान, ये सारी चीज़ें हमने देख ली थी प्यारे दोस्तों, ये क्लासों में चर्चाएं कर ली थी। और आज हम जो बात करने जा रहे हैं बौद्ध संगीतियों की, किसके, वैसे एक आध बौद्ध संगीति की तो हम बात कर भी चुके थे पहले, अब बात करने जा रहे हैं किसकी बात करेंगे भाई? बौद्ध संगीति की, बौद्ध संगति की बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, बौद्ध संगति, बौद्ध संगीति। और बौद्ध संगीति की बात करें प्यारे दोस्तों, यहाँ पर कितनी? चार बौद्ध संगीति, चार बौद्ध संगीति, ठीक है। कितनी संगीति हुई? चार बौद्ध संगीतियों का उल्लेख किया जाता है। अब बात करें तो प्रथम जो बौद्ध संगति है, प्रथम बौद्ध संगीति, प्रथम बौद्ध संगीति, प्रथम बौद्ध संगीति की बात करें, ये होती है प्यारे दोस्तों चार सौ तिरासी पूर्व में, अर्थात बुद्ध की मृत्यु के समय, बुद्ध की बुद्ध की मृत्यु के समय, अर्थात इनकी मृत्यु के समय नहीं, मृत्यु के जब इनकी मृत्यु हुई थी, मृत्यु के बाद जब इनकी मृत्यु हुई थी, मृत्यु के तत्पश्चात ये प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन होता है। और प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ होती है? ये भगवान बुद्ध के समय होती है प्यारे दोस्तों। कहाँ होती है? ये राजगृह में होती है। कहाँ पर होती है? राजगृह में सप्तपर्णी गुफा में होती है। कहाँ होती है? राजगृह में होती है। कहाँ होती है? राजगृह में होती है, सप्तपर्णी गुफा में होती है। कहाँ होती है भाई? सप्तपर्णी गुफा में ये बौद्ध संगति आयोजित होती है। इसके पश्चात बात करें राजगृह में, ठीक है, कहाँ हुई, कहाँ की बात करें तो ये चलेगा। और क्या क्या इसकी प्रथम बौद्ध संगीति की बात करें और इसकी क्या क्या विशेषताएं देखने को मिलती है प्यारे दोस्तों, उसके चक्र करें। गला खराब है भाई। इसके इस समय शासक था जो हर एक वंश का शासक हुआ करता था अजात। यहाँ पर शासक की बात करें प्यारे दोस्तों, यहाँ पर शासक था वो कौन था? अजात शत्रु। कौन था? अजात शत्रु। अजात शत्रु शासक था। किस वंश का था ये? हर्यंक वंश का। कौन सा? हर्यंक, हर्यंक वंश का। किस वंश का था? हर्यंक वंश का शासक था। का शासक था भाई, हर्यंक वंश का शासक था अजात शत्रु। यहाँ पर इसके अध्यक्ष की बात करें, किसकी बात करें? अध्यक्ष की बात करें का अध्यक्ष जो महाकश्यप को बनाया गया था। किसको? महाकश्यप को बनाया गया। किसको बनाया गया भाई? महाकश्यप को इसका अध्यक्ष बनाया गया। प्रथम बौद्ध संघ बनाया गया भाई महाकश्यप को इसका अध्यक्ष बनाया गया। और कहा जाता है इसमें मुख्य घटनाएं क्या घटित होती है, घट इसमें घटनाएं जो होती है और क्या क्या काम किए जाते हैं, इसकी घटना क्या क्या घटना घटित होती है वो देखिए। एक तो सुत पिटक, कौन सा? सुत पिटक व विनय पिटक। किसकी बात करें? विनय पिटक, पिटक की रचना होती है। क्या होती है? रचना होती है। ठीक है, सूत पिटक की बात करें, की बात करें सूत पिटक, सूत पिटक की जो रचना की जाती है प्यारे दोस्तों, ये आनंद अर्थात महात्मा बुद्ध का या gautam buddha का जो शिष्य था आनंद, उसके द्वारा सूत पिटक की रचना की जाती है। किसकी रचना की जाती है? आनंद के द्वारा। किसके द्वारा की रचना? आनंद के द्वारा। की रचना की बात करें, की रचना जो की जाती है वो किसके द्वारा की जाती है? आनंद के द्वारा। ये बौद्ध gautam buddha का शिष्य हुआ करता था आनंद। कौन? आनंद द्वारा की रचना की गई, आनंद द्वारा की जाती है। आनंद द्वारा सूत पिटक की रचना कर दी जाती है। सूत पिटक में कहा जाता है भगवान बुद्ध के उपदेश लिखे। क्या है इसमें से संबंध क्या रखता है भाई? इसमें में भगवान भगवान बुद्ध भगवान बुद्ध के उपदेश उपदेश है। ठीक है, इसमें क्या है? भगवान बुद्ध के द्वारा जो उपदेश दिए गए वो प्रथम बौद्ध संगीति की बात कर रहे हैं हम। और कहा जाता है कि इसमें कुछ कथाएं भी मिलती है के जन्म से संबंधित, भगवान बुद्ध के जन्म से संबंधित कुछ कथाएं मिलती है। ये जातक कथाएं कहा। भगवान भगवान बुद्ध के जन्म से संबंधित कथाएं है जिन्हें हैं जिन्हें जातक कथाएं कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? जिन्हें जातक कथाएं कहते हैं। क्या कहते हैं? जिन्हें जातक कथाएं कहते हैं। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है प्यारे दोस्तों। तो इसमें क्या क्या घटनाएं घटित हुई, सबसे पहले तो आपको ध्यान क्या रखना है, ये बौद्ध संगति कब होती है, अर्थात gautam buddha की जब मृत्यु हो जाती है, gautam buddha की मृत्यु कहाँ होती है, कैसे होती है, वो सारी चर्चाएं हम कर चुके हैं पिछली क्लास में, लेकिन फिर थोड़ा सा बता देता हूँ। कहा जाता है कि बौद्ध gautam buddha की मृत्यु है जो पावा में, अर्थात कहाँ पर प्यारे दोस्तों, पावा में होती है। और कहा जाता है कपिल वस्तु सॉरी भाई इनकी मृत्यु चंदू नामक व्यक्ति के द्वारा इनको सुकर माधव, क्या सुकर माधव, और कहा जाता है सुकर यानी सुकर का मांस खिला देने के कारण इनकी मृत्यु हो जाती है। और मृत्यु हो जाने के पश्चात कहा जाता है कब होती है इनकी मृत्यु, पाँच सौ चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। कब होती है? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व इनकी मृत्यु होती है। मृत्यु होने के पश्चात कहा जाता है कि ये बौद्ध संगति का आयोजन किया जाता है, जिसे प्रथम बौद्ध संगति कहा जाता है। ये अजात शत्रु के शासनकाल में होती है। इसका अध्यक्ष महाकश्यप बनाया जाता है। हर्यक वंश का शासक था अजात शत्रु, और इसके शासनकाल में इसका आयोजन किया जाता है। ये कहाँ होती है भाई? राजगृह में होती है। कहाँ होती है? राजगृह में इसका आयोजन किया जाता है, याद रखिएगा। और क्या बात की प्यारे दोस्तों, हमने हमने जो बात की है वो इसकी घटनाएं सूत पिटक और विनय पिटक की रचनाएं की जाती है। इसमें सूत पिटक की जो रचनाएं की गई वो किसके द्वारा की गई? आनंद के द्वारा की गई। कहा जाता है कि इसमें क्या है, बुद्ध के उपदेश संकलित किए गए हैं, बुद्ध के उपदेशों के बारे में लिखा गया है। और इसमें कहा जाता है बुद्ध के जन्म से संबंधित क्या कथाएं मिलती है, जिसे जातक कथाएं कहा जाता है। क्या कहा जाता है मेरे प्यारे दोस्तों? जातक कहा कथाएं कहा जाता है। अब बात करें तो इसी में विनय पिटक का भी ध्यान रख कर लेना, यहीं पर मैं लिख देता हूँ। चलिए और क्या जानकारियां मिलती है विनय पिटक, किसकी बात करें भाई? विनय पिटक दूसरे नंबर का, पहला तो अपने सूत पिटक देखा, दूसरे विनय पिटक। और विनय पिटक की जो जानकारी मिलती है, रचना की बात करें, ये जो रचना की गई ये महात्मा बुद्ध का शिष्य था उपाली। किसके द्वारा? उपाली के द्वारा। के द्वारा रचना उपाली के द्वारा बुद्ध का शिष्य कौन था ये? बुद्ध का शिष्य। क्या था ये? महात्मा बुद्ध का शिष्य था। ठीक है, क्या था भाई? महात्मा बुद्ध का शिष्य था। तो ये आनंद भी क्या था? महात्मा बुद्ध का शिष्य ही हुआ करता था। ये भी उपाली भी बुद्ध का शिष्य था। ये प्रमुख सबसे घनिष्ठ उनका शिष्य माना जाता तो आनंद ही था। ठीक है, इसमें क्या किया जाता है? विनय पिटक की रचना की जाती है। और विनय पिटक में कहा जाता है कि बुद्ध धर्म से संबंधित जो कहा जाता है बौद्ध संघ में प्रवेश लेने के नियमों का उल्लेख किया गया है। किसका? बौद्ध, बौद्ध की बात करें प्यारे दोस्तों, बौद्ध संघ में प्रवेश लेने के नियमों का उल्लेख है। बौद्ध संघ में प्रवेश लेने के नियमों का उल्लेख कहाँ किया गया है? उपाली के द्वारा विनय पिटक में किया गया है। ये विशेष रूप से ध्यान रखना, ये आपकी प्रथम बौद्ध संघ हो जाती है। इसकी प्रमुख घटनाएं क्या है? नेक्स्ट बात करते हैं द्वितीय बौद्ध संगीति की बात करते हैं भाई, सेकंड बौद्ध संगीति या द्वितीय, द्वितीय बौद्ध संगति। द्वितीय बौद्ध संगीति की बात करें प्यारे दोस्तों, द्वितीय बौद्ध संगीति में क्या क्या चर्चाएं होती है, यहाँ पर विशेष रूप से ध्यान रखना है। ये सबसे पहले तो तीन सौ तिरासी, उसके सौ साल बाद तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में होती है। कब होती है? तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में होती है। कौन सी बौद्ध संगति? इनकी जो ध्यान रखना है आपको, तिथि होती है वो तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में। ये कहाँ पर होती है? ये वैशाली में होती है। कहाँ पर होती है भाई? ये जो है ये वैशाली में होती है। कहाँ होती है? कहाँ होती है? तो ये वैशाली में होती है। कहाँ होती है भाई? ये वैशाली में होती है, वैशाली में होती है। इसके पश्चात बात करें यहाँ शासक की बात करें, शासक कौन था? समय शासक देखने को मिलता है प्यारे दोस्तों, वो कहा जाता है कि यहाँ कालाशोक शासक था। कौन था भाई? यहाँ पर कालाशोक। कौन था? काला शोक। कौन था? कालाशोक शासक था। इसे काक वर्ण भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? काक वर्ण भी कहा जाता है। क्या? काक वर्ण भी कहा जाता है। कालाशोक अर्थात पूरा का पूरा कैसा था? एक काला सोन था, है कैसा था? काला, बिल्कुल काला। ये कैसा था? ये बिल्कुल काला।
तरीके का काला शोक था पूरा, तो पूरा का पूरा काला था, इस कारण इस बौद्ध संगीति को कहा जाता है काला सोम था। इस कारण इसका नाम क्या पड़ गया? काकवर्ण, काल काला शोक पड़ा। क्या पड़ा? आंखें आंखें नजर आती थी, काक, ठीक है, काला शोक है, बिल्कुल काला सोम होने के कारण इसके क्या कहा गया? काला शोक कहा गया। तो विशेष रूप से ध्यान रखें प्यारे दोस्तों। और बातें करते हैं। सब्बा कामी उसके अध्यक्ष बनाए गए थे। कि अध्यक्ष किसको बनाया गया था? अध्यक्ष की बात करें तो शब्बा कामी, तो शब्बा कामी को बनाया गया था भाई। शब्बा कामी को इसका अध्यक्ष बनाया गया था। कौन सी बौद्ध संगति की बात करें हम? द्वितीय बौद्ध संगति जो कहाँ पर होती है? वैशाली में होती है। वैशाली में होने के पश्चात इस समय यहाँ का शासक कौन हुआ करता था? यहाँ का काला शोका शोक या काक वर्ण हुआ करता था। शब्बा कामी को इसका अध्यक्ष या नियुक्त किया जाता है। क्या नियुक्त किया जाता है भाई? शब्बा कामी को इसका अध्यक्ष नियुक्त किया जाता है। और बात करें, कहा जाता है या, या इसी का नाम यशाचार्य भी मिलता है। क्या मिलता है? यशाचार्य। क्या? यशा, यशाचार्य, यशाचार्य भी इसका नाम मिलता है। ठीक है, याद रखना, यशाचार्य भी इसका नाम मिलता है सप्पा कामी। और देखिए अब इसमें घटनाएं क्या घटित होती है? घटनाएं ये घटित होती है, मुख्य घटना में दस सील के अनुशासन पर मतभेद हुआ। बौद्ध संघ दो भागों में कहा जाता है कि जो दस सील की हमने बात की थी प्यारे दोस्त थोड़ी देर पहले, इसके बारे में चर्चाएं की थी। दस सील, दस सील क्या थे? दस सील अर्थात बौद्ध संघ में शामिल होने के लिए दस सील बनाए गए थे, ठीक है। अर्थात जो बौद्ध संघ में शामिल होगा उसको दस सीलों का मानना जरूरी था, और वही क्या कहलाता था? भिक्षुक कहलाता था। क्या कहलाता था भाई? भिक्षुक कहलाता। अब कहा जाता है उन दस सीलों को लेकर, उन दस सीलों को लेकर कोई तो कहता इनको नहीं मानना चाहिए, कोई कहता कि इनको परिवर्तन करके मानना चाहिए, और कोई कहता कि ऐसा कैसा ही रखिए, ठीक है। इसको लेकर इस पे दो मतभेद हो जाते हैं, दो रूपों में ये बटने के चांस आ जाते हैं। कितने रूपों में? दो भागों में बटने के चांसेज आ जाते हैं। इसको लेकर बौद्ध संघ लेकर दस सीलों को, अर्थात जो इसमें शामिल होने के नियम हैं, दस नियम या दस सील या दस सील गुण हैं, उनको लेकर इनमें विवाद उत्पन्न हो जाता है। समझ में आया? चलिएगा नेक्स्ट बात करते हैं। क्या यहाँ पर लिख देता हूं मैं इसको, दस सीलों को लेकर मुख्य घटना क्या?
मुख्य घटना, इसमें क्या घटना घटित हुई भी? हाँ, अभी हम दस सीलों को लेकर, दस सीलों को लेकर दो गुट बन गए, दो गुट हो गए और उनमें और उनमें और उनमें आपस में मतभेद हुए, आपस में मतभेद मतभेद हुए। ठीक है, अब क्या था, क्या मतभेद थे, उसकी भी चर्चाएं। कहा जाता है कि ये जो कहाँ के वैशाली और पाटलिपुत्र के लोग तो जो पूर्वी पंथी कहलाए, और उसके पश्चात चलो दस सीलों पे मतभेद की चर्चाएं करते हैं। मतभेद एक पहला एक गुट तो क्या कहलाया, पूर्वी पंथी। क्या कहलाया, पूर्वी पंथी। पूर्वी पंथी का मानना था, दो भाग हो गए थे, क्या हो गए, दो पार्ट। ठीक है, दो पार्ट की बात करें, दो भाग की बात करें तो पूर्वी पंथियों का मत था तो ये तो कहते थे इनको ऐसा कैसा मान लो, क्या जो दस सील थे उनको मानने के लिए तैयार थे, जो महात्मा बुद्ध के द्वारा दिए गए थे दस सील, या महात्मा बुद्ध ने दस सीलों का विवरण प्रस्तुत किया था, इनको मानने के लिए ये तो तैयार थे। लेकिन कहा जाता है प्यारे दोस्तों, क्या कंडीशन होती, कंडीशन ये होती कि कुछ लोग हैं जो इसको मानने के लिए तैयार नहीं थे, इसी कारण दूसरा मत भी तैयार हो जाता। इसको कहा गया स्थिरवादी पंथ। क्या कहा गया इनको, क्या कहा गया, स्थिरवादी, अर्थात ऐसा कैसा ही स्वीकार करने वाला, स्थिरवादी। क्या कहा गया इनको, स्थिरवादी कहा गया। ठीक है, जैसा का जैसा ही स्वीकार कर लेना, अर्थात ये यह दस सीलों को मानने वाले थे, दस सीलों को मानने वाले, मानने वाले। ठीक है, ये कहाँ कहाँ के लोग थे, इसमें कहा जाता है पाटलिपुत्र और वैशाली वाले ज्यादा शामिल थे इसमें। कौन थे भाई में जो थे पाटलिपुत्र, कौन, पाटलिपुत्र व वैशाली वाले कहाँ के थे ये लोग, ज्यादातर इनमें वैशाली के लोग थे। कौन वे, कौन लोग शामिल थे या कौन व्यक्ति शामिल थे इसमें, पाटलिपुत्र और वैशाली के व्यक्ति शामिल थे इसमें। चलिए दूसरी बात करें तो दूसरा जो पंथ था उसकी बात करें, दूसरा पंथ जो बनाया गया प्यारे दोस्तों, दूसरे पंथ की चर्चाएं करें, दूसरा पंथ कौन सा था? ये पूर्वी पंथ, और वो पश्चिमी पंथ कहलाया। क्या कहलाया? पश्चिमी पंथ कहलाया, और उनको सांघिक कहा गया। क्या कहा गया? पश्चिमी पंथ। क्या? पश्चिमी, पश्चिमी पंथ। कौन सा पंथ कहलाया? पश्चिमी पंथ। उन्हें क्या कहा गया? सांघिक। क्या कहा गया? सांघिक, अर्थात कुछ परिवर्तन करके, ठीक है, सांघिक कहा गया। में बात करें इनका मानना था, इनका क्या मानना था? इनमें दस शीलों में, दस शीलों में कुछ परिवर्तन किया जाए, कुछ परिवर्तन किया जाए। क्या किया जाए भाई? कुछ परिवर्तन करके इनको माना जाए, अर्थात हमेशा एक जैसे नहीं चलते। इनका कहना यह था कि हमेशा की जिंदगी तो एक जैसी होती, लेकिन समय समय के साथ इनमें परिवर्तन होना रहना, होता रहना चाहिए। अपना संविधान भी है तो वो चेंज होता रहता है, समय के साथ उसमें भी परिवर्तन होना होता रहता है। लेकिन ये लोग ऐसे थे, परिवर्तनशील लोग थे, अर्थात जो पश्चिमी पंथी लोग थे उनको क्या कहा गया? परिवर्तन वाले लोग कहा गया, अर्थात ये परिवर्तन, कुछ परिवर्तन चाहते थे, ठीक है। और कहा गया प्यारे दोस्तों इसमें कुछ परिवर्तन किए, किया जाए, यानी कि परिवर्तन करके अपनाया जाए। इसमें जो शामिल थे प्यारे दोस्तों, कौन कौन लोग शामिल थे? अवंती और कौशल के लोग ज्यादातर से शामिल थे। कहाँ के लोग शामिल थे? एक तो अवंती के, कहाँ के? अवंती, अवंती व कौशल के लोग शामिल थे। कौशल, कौशल के लोग में शामिल थे, इस मत में, में शामिल थे। ठीक है, कौशल के लोग इस मत में शामिल थे। इसका समर्थन करने वाले कौन थे? देखिए पहले मत का समर्थन करने वाले तो पाटलिपुत्र और वैशाली के, यहाँ पर अवंती और कौशल के लोग इस मत का समर्थन करने वाले। ये दोनों घटनाएं कौन सी संगति में होती है भाई? दो दूसरी बौद्ध संगति या द्वितीय बौद्ध संगति जो तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में अर्थात पहले के सौ वर्ष बाद होती है। इस समय काकवर्ण शासक था, कौन था भाई? कालाशोक या काकवर्ण का कहा जाता है कि एक समय सब्बाकामी को बनाया था और इसमें दो भागों में मतभेद हो जाता है, बटता नहीं है बाकी मतभेद हो जाता है, और मतभेद के कारण आधे आधे लोग अलग अलग हो जाते हैं। कारण कहा जाता है कि ये पूर्वी पंथी और पश्चिमी पंथी कहलाए। समझ में आ गया प्यारे दोस्तों? चलिएगा आगे बातें करते हैं। इसके बाद जो होती है तीसरी बौद्ध संगति की बात करते हैं। बात करें भाई तृतीय बौद्ध संगति, इसकी बात करें तृतीय बौद्ध संगति, और तृतीय बौद्ध संगति हमारे सामने आती है। चलिए।
तृतीय बौद्ध संगीति, बौद्ध संगीति, तृतीय बौद्ध संगीति की बात करें, तृतीय बौद्ध संगीति की बात करें तो प्यारे दोस्तों इसका जो टाइम पीरियड मिलता है हमें ये दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व मिलती है। कहाँ? दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व। कई जगह दो सौ पचपन भी मिलता है इसके लिए। कितना मिलता है भाई? दो सौ पचपन भी मिल जाता है, कई जगह दो सौ पचपन ईसा पूर्व भी मिलता है, ठीक है। अब इसमें क्या है कि इसकी तिथि को लेकर बहुत भ्रांतिक है, क्या है सबसे ज्यादा सही माना जाता है दो सौ इक्यावन ईस्वी की तिथि को लेकर बहुत कंट्रोवर्सी रही है इतिहासकारों के बीच में। कोई कहता है कि अलग अलग टाइम बताता है और कोई इसको मानता है, कोई उसको मानता है, तो ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। तो तृतीय बौद्ध संगीति की बात करें तो तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ पाटलिपुत्र में हुई थी? अशोक के शासन काल में हुई थी। और कहा जाता है ये कहाँ पर हुई थी भाई? यहाँ पर बात करें कहाँ हुई थी? पाटलिपुत्र में। कहाँ हुई? कहाँ हुई? कहाँ की बात करें तो ये हुई थी पाटलिपुत्र में। कहाँ? पाटलिपुत्र में। पाटलिपुत्र में मगध की राजधानी हुआ करती थी पाटलिपुत्र एक टाइम पे। और कहा जाता है ये इस समय शासक की बात करें, इस समय किसके शासनकाल में हुई है? शासक अशोक के शासनकाल में। किसके शासनकाल में हुई? अशोक के शासनकाल में। किसके? अशोक के शासनकाल में हुई। मौर्य वंश के शासनकाल था अशोक मौर्य था। ये क्या मौर्य वंश का था? क्या कौन से वंश का था? मौर्य वंश का। मौर्य वंश का जो अशोक है आपका, अशोक महान जिसे कहते हैं, इसी के शासनकाल में हुई। का जो अध्यक्ष बनाया जाता है, किसकी बात करें, इसका अध्यक्ष जो बनाया गया मोगली पत्री पुत्र तिष्य को, किसको बनाया गया? मोगली, मोगली पुत्र तिष्य को। इसका अध्यक्ष किसको बनाया गया भाई? मोगली पुत्र तिष्य को इसका अध्यक्ष बनाया गया। मुख्य घटनाएं जो हुई है, कहा जाता है कि इसमें तीसरे पिटक अभिधम्म पिटक की रचना की गई। की रचना हुई थी भाई इसमें बात करें, कहा जाता है इसमें क्या होती है, तीसरे पिटक की रचना होती है, पिटक की रचना होती है अभिधम्म पिटक। किसकी रचना होती है इसमें? इसमें कहा जाता है कि इसकी मुख्य घटना की बात करें, क्या करें भाई दोस्तों, घटना, मुख्य घटना, मुख्य घटना की बात करें तो मुख्य घटना क्या है प्यारे दोस्तों, ये जो घटना है ये क्या है, यह है कि इसमें अभिधम्म पिटक, तीसरे पिटक की रचना हुई। तीसरे पिटक कौन सा? अभिधम्म पिटक। कौन सा? अभिधम्म पिटक।
पिटक की रचना इसमें क्या हुई? अभिधम्म पिटक की रचना होती है। किसमें? तीसरी बौद्ध संगीति में तीसरा पिटक, तीसरा तीसरा याद रखना, याद रखने का तरीका भी हो जाएगा। तीसरे पिटक के तीसरी बौद्ध संगीति की रचना हो जाएगी। और तीसरी बौद्ध संगीति में क्या होती है? तो भाई तीसरा पिटक जोड़ा जाता है, पहली बौद्ध संगीति में नहीं जोड़ा गया, दूसरी में जोड़ा गया, ठीक है, याद रखिएगा। ठीक है, तो कहा जाता है कि यहाँ पर तीसरी पिटक की रचना होती है और तीसरा पिटक कौन सा है? अभिधम्म पिटक। कौन सा भाई? अभिधम्म पिटक की रचना की जाती है। अब क्या कंडीशन जो क्या दार्शनिक व्याख्या की जाती है मोगलीपुत्र तिष्य के द्वारा, कहा जाता है कि ये कथा वस्तु भी कहा जाता है, ठीक है, अभिधम्म पिटक की रचना की जाती है ये विशेष रूप से, ठीक है। ये एक प्रकार का दार्शनिक हुआ करता था। क्या ये मोगलीपुत्र तिष्य था, ये दार्शनिक हुआ करता था। और इसी के द्वारा क्या क्या घटनाएं घटित होती है इसमें आपको तो मुख्य रूप से क्या है ध्यान रखना है कि तीसरे पिटक की रचना हुई, यही प्रश्न पूछा जाता है। और तीसरा पिटक कौन सा है? अभिधम्म के द्वारा की गई मोगलीपुत्र तिष्य के द्वारा। किसके द्वारा की गई? जो रचना की गई वो के द्वारा मोगलीपुत्र तिष्य के द्वारा, मोगलीपुत्र तिष्य के द्वारा रचना की गई। रचना किसके द्वारा की गई? रचना मोगलीपुत्र तिष्य के द्वारा की गई। ये विशेष ध्यान की है। इसकी व्याख्या भी इसी के द्वारा की गई, इसकी व्याख्या भी की गई। क्या की गई अभी? की व्याख्या की गई है, ठीक है, इसकी व्याख्या भी इसी के द्वारा की जाती है, इसके द्वारा मोगलीपुत्र तिष्य के द्वारा। तो ये तीसरी बौद्ध संगीति याद हो जानी चाहिए। मुख्य घटना क्या है, तीसरे तीसरी बौद्ध संगीति कब हुई, कहाँ हुई, कौन शासक था, ये सारी जानकारियां हमने प्राप्त कर ली है। कहाँ हुई? पाटलिपुत्र में हुई, अशोक के शासनकाल में हुई, मोगलीपुत्र को शासक बनाया गया, अध्यक्ष बनाया गया। अध्यक्ष बनाने के पश्चात इसका अभी का निर्माण इस क्या इसकी रचना की गई। चलिएगा तो अब नेक्स्ट बौद्ध संगीति की और अंतिम बौद्ध संगीति की बात करते हैं। चतुर्थ बौद्ध संगीति या चौथी बौद्ध, चौथी चौथी बौद्ध संगीति, चौथी बौद्ध संगीति की बात करें तो ये प्रथम शताब्दी में होती है कि प्रथम प्रथम शताब्दी, ठीक है। कई जगह हमें अठहत्तर ईसा पूर्व मिलता है, अठहत्तर ईस्वी ये अक्षर मिल जाता है, लेकिन कई जगह हमें प्रथम शताब्दी ध्यान रखना है कि इसकी तिथियों को लेकर इतनी कंट्रोवर्सी है, कई जगह सटीक तिथि प्यारे दोस्तों, तो आपको विशेष रूप से अठहत्तर ईस्वी न रखकर प्रथम शताब्दी याद रखना। क्या याद रखना है आपको? अठहत्तर याद न रखकर अठहत्तर याद न रख न रखकर प्रथम शताब्दी याद रखनी है। इसी के बारे में जानकारी मिलती है, ज़्यादा ग्रंथों की जानकारी मिलती है। प्रथम शताब्दी ईसा पूर्वी, सॉरी प्रथम शताब्दी में इसकी जानकारी मिलती है। अब बात करने जा रहे हैं कि ये कहाँ हुई? ये कुंडलवर कश्मीर में हुई। कहाँ हुई भाई? कश्मीर में होती है। की बात करें कि कहाँ हुई, कहाँ की बात करें तो ये कुंडलवन, कहाँ पर? कुंडल वन, कुंडल वन, कुंडलवन कहाँ पर? कश्मीर। कुंडलवन कहाँ पर होती है? कश्मीर में। कुंडलवन कश्मीर में ये होती है। किसके शासनकाल में? इस समय शासक की बात करें, शासक शासक की बात करें तो कनिष्क के शासनकाल में। किसके शासनकाल में? कनिष्क, कनिष्क के काल में। कौन से राजा था इस समय? कनिष्क के शासनकाल में होती है। कहा जाता है कौन सा राजा था यहाँ पर? कनिष्क के शासनकाल में होती है, ये याद रखना। और ये कौन से वंश का था? वंश की अगर बात कर ली जाए तो कुषाण वंश। कौन से? कुषाण वंश का। कौन से वंश से संबंध रखता था ये? कुषाण वंश का शासक था कनिष्क। इसका अध्यक्ष बनाया जाता वसुमित्र को। तो बनाया जाता, अध्यक्ष की बात करें, अध्यक्ष, अध्यक्ष किसे बनाया जाता? वसुमित्र को। तो बनाया जाता वसुमित्र को इसका अध्यक्ष बनाया जाता। वसुमित्र जो है इस बौद्ध संगति का या चतुर्थ बौद्ध संगीति का अध्यक्ष बनाया जाता है। याद रखना, याद रह जाएगा प्यारे दोस्तों। अब बात करें इसका, भाई ये चौथी है, लेटेस्ट है, तो इसका उपाध्यक्ष भी बनाया गया। और उपाध्यक्ष किसको बनाया गया? बुद्ध घोष को। इसका उपाध्यक्ष की बात करें, इसकी उपाध्यक्ष की, इसका उपाध्यक्ष बनाया गया बुद्ध घोष को बनाया गया, बुद्ध घोष को, बुद्ध घोष को, या इसी के जाल में अश्वघोष, ये भी अश्वघोष, ये भी नाम मिलता है इसका। बुद्ध घोष, अश्वघोष को क्या बनाया गया है? इसका उपाध्यक्ष बनाया गया। अध्यक्ष तो वसुमित्र बनाया गया, जबकि उपाध्यक्ष अर्थात यहाँ पर उपाध्यक्ष का पद भी रखा गया कौन सी? चतुर्थ संगति में। और चौथी कहाँ पर होती है? ये होती है कुंडलवन कश्मीर में, अशोक के शासनकाल में, जो सॉरी कनिष्क के शासनकाल में जो कुषाण वंश का शासक हुआ करता था। और इसका अध्यक्ष वसुमित्र बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है? इसका अध्यक्ष वसुमित्र बनाया जाता है और इसका उपाध्यक्ष बुद्ध को बनाया जाता है। तो यहाँ तक ध्यान रह जाएगा प्यारे दोस्तों। अब क्या क्या जानकारियां मिलती है भाई?
बौद्ध संघ दो भागों में विभाजित हो गया था। मुख्य घटनाओं की बात करें तो क्या बात करें भाई, मुख्य घटना है इसकी बौद्ध संघ की मुख्य घटना है। मुख्य घटना क्या है? बौद्ध संघ, बौद्ध संघ दो भागों में विभाजित हो गया, दो, दो भागों में विभाजित हो गया, हो गया। इसमें कहा जाता है मतभेद होता है। मतभेद हो जाने के पश्चात क्या होता है पर दोस्तों, बौद्ध संघ है दो भागों में विभाजित हो जाता है, एक तो हीनयान और एक महायान। कहा जाता है हीनयान और महायान में ये विभाजित हो गया। विभाजित हो जाने के पश्चात इनके मानने वाले भी अलग अलग व्यक्ति हो, इनकी मतभेद हो जाते हैं। मतभेद हो जाने के पश्चात इसको दो भागों में विभाजित कर दिया जाता है। और हीनयान महायान अर्थात ये कहा जाता है कि क्या क्या इनकी जानकारी मिलती है। ये छोटी सवारी और बड़ी सवारी भी कह सकते हैं इनको। तो हीनयान और महायान इनके दो कौन कौन से भाग हो जाते हैं भाई? बात करें तो दो भाग कौन कौन से हो जाते हैं, यहाँ पर जानकारी। दो भाग बौद्ध संघ के दो भाग, ठीक है, दो भाग के बौद्ध संघ, बौद्ध संघ के, ठीक है। पहला भाग हीनयान, हीनयान क्या कहा जाता, और दूसरा महायान, कौन सा? महायान। ये कहा जाता छोटी सवारी, क्या कहा जाता है इसे? छोटी सवारी, ठीक है। और इसे कहा जाता बड़ी सवारी, बड़ी सवारी, क्या कहा जाता? बड़ी सवारी कहा जाता। इसे छोटी सवारी कहा जाता, इसे बड़ी सवारी कहा जाता। दो भागों में विभाजित हो जाता अपना बौद्ध धर्म या बौद्ध संघ या बौद्ध धर्म दो भागों में विभाजित हो जाता। दो भाग कौन कौन से, एक हीनयान और एक महायान। अब इसमें क्या क्या जानकारियां मिलती है, कौन कौन इसमें आता है। सबसे पहले यहाँ पर जो इसमें कट्टरपंथी लोग थे, जो कहा जाता है पाली भाषा को ही अपनाया वह ग्रंथों की रचना की, ठीक है। हीनयान में क्या है, इसमें कट्टरपंथी हुआ करते थे। इसमें कौन से लोग? कट्टरपंथी को मानने वाले कट्टर कट्टरपंथी लोग थे, पंथी लोगों को शामिल किया गया इसमें, कट्टरपंथी लोगों।
कट्टरपंथी लोग थे, जिनकी भाषा पाली थी। की भाषा क्या थी? पाली भाषा। क्या थी? पाली भाषा। के ग्रंथ भी पाली में लिखे हुए थे। के ग्रंथ भी कौन सी भाषा में थे? पाली में ही लिखे हुए थे। ग्रंथों की भाषा भी कौन सी हुआ करती थी? अर्थात तो बुद्ध ने भी पाली भाषा में सर्वाधिक उपदेश जो दिए हैं पाली भाषा में दिए। यहाँ की जनसामान्य की जो भाषा थी, अर्थात जो जनसामान्य इसको समझता था वो पाली भाषा ही हुआ करती थी। कट्टरपंथी लोग माने जाते हैं। कौन से? हीनयान वाले। और कहा जाता है कि इधर बात करें, दूसरों की बात करें तो ये परिवर्तन के साथ अपनाने वाले और संस्कृत भाषा को अपनाने वाले लोग माना जाता है। याद रखना, ये जो महायान वाले लोग हैं ये परिवर्तन के साथ, किसके साथ प्यारे दोस्तों? परिवर्तन के साथ अपनाने वाले। यह परिवर्तन, परिवर्तन के साथ अपनाने वाले किसको? बौद्ध धर्म को ना, बौद्ध धर्म को परिवर्तन के साथ अपनाने वाले लोग थे इसमें, ठीक है, लोग शामिल थे, लोग शामिल थे, ठीक है। इनकी जो ग्रंथों की भाषा थी वो संस्कृत भाषा की बात करें प्यारे दोस्तों, जो भाषा थी, भाषा का प्रयोग कौन सी? संस्कृत भाषा का प्रयोग कर रहे थे। कौन सी? संस्कृत भाषा। कौन सी भाषा का? अर्थात इनके ग्रंथ भी संस्कृत में। इनका जो प्रमुख नेता माना जाता है, नेता की बात करें तो नागार्जुन। इनका नेता जो है कौन हुआ था? नागार्जुन। नागार्जुन इनका जो नेता माना जाता है वो नागार्जुन हुआ था। और कहा जाता है इस प्रकार से ये चौथी बौद्ध संगति में जो बौद्ध धर्म है वो दो भागों में बट जाता है, हीनयान और महायान। हीनयान कट्टरपंथी माने जाते हैं और महायान लोग है वो कहा जाता है परिवर्तन चाहते थे। हीनयान की भाषा पाली थी और पाली में इनके ग्रंथ लिखे हुए थे, जबकि महायान की भाषा संस्कृत थी और संस्कृति में ये ग्रंथों को स्वीकार करना चाह रहे थे। ये विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। चलेगा नेक्स्ट। तो ठीक है प्यारे दोस्तों, ये बौद्ध धर्म आपके आज के लिए इतना ही काफी प्यारे दोस्तों। तो लगभग लगभग हमने सभी प्रकार की चर्चाएं कर ली है बौद्ध धर्म के बारे में, ठीक है, बौद्ध धर्म के बारे में सभी प्रकार की चर्चाएं कर ली। तो आज के लिए इतना ही काफी। बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट जोश और जुनून के साथ। जय हिंद, जय भारत।